गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा देखिए, आप लोग बार बार कह रहे थे कि मैम मुझे ना सेकंड टर्म का syllabus बताइए उर्दू का, है ना। तो आज मैं आपके साथ class nine, tenth, eleven, twelfth चारों क्लास का syllabus शेयर करने वाली हूँ, ठीक है। ये नाइन्थ क्लास का है, बाकी क्लास की वीडियो भी अपलोड कर दी जाएगी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये नाइन्थ क्लास का है, ठीक है, उर्दू बी जो आपकी गवर्नमेंट स्कूल में चलती है। और यहाँ देखिए सेशन भी लिखा हुआ है आपका 2022 और 23, ठीक है। अब हम सीधा चलते हैं सेकंड टर्म में, है ना। ये फर्स्ट टर्म का एग्ज़ाम था, यहाँ पे देखिए आपके मिड टर्म के एग्ज़ाम हो गए हैं। इसके बाद यहाँ से ये आपका सेकंड टर्म का syllabus शुरू होता है, ठीक है। तो यहाँ बताते हैं कि सबसे पहले आपको jaanpehchan में सिंदबाद जहाज़ी का एक सफ़र पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद कहावतों की कहानी पढ़नी है, ठीक है। इसके बाद तिनका थोड़ी सी हवा से उड़ जाता है, ये पढ़ना है। फिर दोहे पढ़ने हैं, फिर मसनूई सैयारा पढ़ना है, फिर बाहर के दिन पढ़ने हैं, मुल्ला नसरुद्दीन पढ़ना है और लास्ट में आपको पढ़ना है वक्त, ठीक है। तो इस तरह के ये आपके कुछ चैप्टर्स हैं जिन्हें आपको पढ़ना है। अब आप देखें तो यहाँ पे आपको पंद्रहवां चैप्टर नहीं पढ़ना है, है ना। सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस पढ़ना है, फिर आपको बीसवां चैप्टर नहीं पढ़ना है, ठीक। आपको जैसा कि पता ही है कि सारे चैप्टर्स आंसर्स के साथ आपको हमारे Channel पर मिल जाएंगे, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो आप वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि jaanpehchan में आपको टोटल इतने चैप्टर ही पढ़ने हैं बस, इसके अलावा और कुछ नहीं पढ़ना, ठीक। अगर हम बात करें दूरबाज की, क्योंकि अब आपकी दो बुक्स लग गई हैं, लेकिन आप लोग कहेंगे मैम हम दूरबाज क्यों पढ़े, फर्स्ट टर्म में तो इससे नहीं पूछा गया, लेकिन बेटा क्या पता सेकंड टर्म में आपसे पूछ लिए जाए सवाल, है ना। तो इसलिए थोड़ा सा पढ़ के जाइएगा। इसके भी तकरीबन सारे चैप्टर्स अपलोड हैं, ठीक है। इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है, यहाँ देखिए लिखा है बाहर की एक दोपहर पढ़ना है, उर्दू की कहानी पढ़नी है, ठीक है, बालकों के लिए तीसरी किताब पढ़नी है, गीत पढ़ना है, ठीक है, आलमी हरारत पढ़ना है, ठीक है ना। तो इस तरह से जितने भी हैं आपके, ये आप लोगों को पढ़ने हैं। जेवर not out, ए शरीफ इंसानों, जलवाए दरबार दिल्ली, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ के भी आपके कुछ चैप्टर्स हैं जो आपको पढ़ने हैं। टोटल कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, आठ चैप्टर यहाँ से आपको पढ़ने हैं। तो ये भी आप लोग पढ़ लेंगे, मेरे चैप मेरे Channel पर अपलोड है, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी।
अब हम बात करें ग्रामर की अगर तो देखिए इस्म, ज़मीर, वाहिद जमा, मुतज़ाद, मुतरादिफ़, साबिक़ लाइक, मुज़क्कर मुअन्नस, तशबीह, मुहावरे, कहावतों की जो आपके जुमले हैं वो, ये सारी चीज़ें तो आप लोग ने जर्नली पढ़ी ही होती हैं और आप लोगों को पता ही होती हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपको लगता है कि मैम नहीं, हम कंफ्यूज हैं, नहीं समझ में आ रहा है, तो आप हमारी एक तीसरी प्लेलिस्ट है जिसका नाम है बेसिक उर्दू ग्रामर, है ना, उसको जाके क्लिक करेंगे तो वहाँ आपको आ, सारे ये सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। लास्टली यहाँ पे आपको दरख्वास्त और मजमून की अगर हम बात करें तो आपको पढ़ना है सेक्शन तब्दील कराने की और शादी में शिरकत की, है ना, इनमें से कोई भी एक आ सकती है, आप पढ़ के जाएंगे। इसके बाद अगर हम ख़त की बात करें तो दोस्त को, भाई को और वालिद के नाम, इनमें से किसी के ऊपर भी ख़त आ सकता है। ऐसे भी हो सकता है कि भाई दोस्त को अपने बर्थडे पे इनवाइट कीजिए, है ना। ये भी हो सकता है कि भाई को अपनी छुट्टियों के बारे में बताइए। ऐसा भी हो सकता है कि भाई पापा को अपनी पढ़ाई का हाल बताइए कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है, है ना। तो क्वेश्चन कुछ भी हो सकते हैं, आ, लेकिन क्योंकि पैटर्न सेम होता है। अच्छा, इनके पैटर्न की कैसे लिखा जाता है ये भी हमारे चैनल पर अपलोड है। ओवरऑल उर्दू की तकरीबन हम कह सकते हैं सारी वीडियोस मेरे चैनल पर अपलोड हैं। बस ये है कि आप लोगों को प्लेलिस्ट का इस्तेमाल करना पड़ेगा ताकि आपको आसानी से मिल जाए, है ना, सहूलियत हो आपको मिलने में। इसके बाद अगर हम बात करें मज़मून की, तो मज़मून अभी मैंने मज़मून का फॉर्मेट अपलोड कर दिया है कि भाई मज़मून लिखे कैसे जाते हैं, लेकिन ये जो आपके मज़मून हैं ये अभी अपलोड नहीं है। एक आध दिन में मैं आपके ये मज़मून अपलोड कर दूँगी, है ना। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी ये मज़मून अपलोड हों आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप लोग देख सकें, ठीक है। मज़हबी त्यौहार, अब देखिए यहाँ पे बात हो गई मज़हबी त्यौहार की, तो इसका मतलब क्या हो गया कि इसका एरिया बहुत बड़ा हो गया, है ना। मज़हबी त्यौहार ईद भी है, बकरीद भी है, होली भी है, दिवाली भी है, रक्षाबंधन भी है, तो किसी भी टॉपिक पर आपसे यहाँ पे पूछ लिया जाएगा, ठीक है। कौमी त्यौहार की बात करें तो कौमी त्यौहार किसे कहा जाता है? जो हमारे राष्ट्रीय त्यौहार होते हैं, नेशनल फेस्टिवल्स, है ना, जैसे आपके रिपब्लिक डे, इंडिपेंडेंस डे और दो अक्टूबर, ठीक है ना। तो इसमें से भी किसी पे भी पूछा जा सकता है। सफ़र के हालात जर्नली पूछ सकते हैं कि भाई आपने दिल्ली का सफ़र करा है उसके हालात बताइए, या आप दिल्ली से आगरा गए हैं उसके हालात बताइए, है ना। तो कुछ भी पूछ सकते हैं, तो ये आपको अपने तख़य्युल से, अपने दिमाग से लिखना पड़ेगा, ठीक है।
पसंदीदा शख्सियत की अगर हम बात करें तो पसंदीदा शख्सियत कोई भी हो सकता है है ना? गांधी जी भी हो सकते हैं, मिर्ज़ा गालिब भी हो सकते हैं, है ना? तो इसको भी थोड़ा सा आप लोग तैयार कर लेंगे। मेरे वालिदैन यानी अपने मम्मा पापा पे लिखना है और यहाँ पे यौम असातिज़ा है ना, यानी टीचर्स डे। तो इसमें आप लोग आसानी से लिख सकते हैं। बाकी मैं इसकी जो वीडियोज़ हैं वो जल्दी से जल्दी अपलोड करने की कोशिश करूँगी, तो आप लोग उसे देख सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि इकतीस जनवरी तक ये आपका पूरा निसाब जो है वो मुकम्मल हो जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि एक फरवरी के बाद से कभी भी आपके एग्ज़ाम हो सकते हैं। तो आप लोग अपनी तैयारी को अच्छे से रखें, है ना, ताकि जब भी एग्ज़ाम हो तो आप लोगों को प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। फ़िलहाल ये था आज नाइन्थ क्लास का syllabus. अब आप लोग टेंथ क्लास में आ जाएंगे इसको पढ़ने के बाद, इम्तिहान के बाद, तो टेंथ क्लास की भी पूरी पूरी बुक्स अपलोड हैं उर्दू की, है ना, तो आप वो भी देख सकते हैं। चलिए तो आज की वीडियो को हम यही ख़त्म करते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसे लाइक और शेयर कीजिए। Thank you for watching.